कामकाज इसलिए कर रहे हैं कि घर परिवार को बहुत अच्छे से चला सकें, उनकी जिम्मेदारियों को बहुत बेहतर तरीके से निभा सकें। बहुत दूर रह रहे हैं घर से, किंतु कामकाज तो करना ही है क्योंकि कहीं ना कहीं फाइनेंसेस की रिक्वायरमेंट है। ये सोच कई बार व्यक्ति के भीतर एक उम्र के बाद प्रवेश करने लगती है। वो हमेशा खुद से ही कहता है कि मैं अपने रुचिकर कार्य करूंगा, मेरी जो रुचि है उसके साथ में बढ़ने का प्रयास करूंगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि जब मैं अपनी रुचि की ओर बढ़ता चला जाऊंगा। एक उम्र के बाद में वो ऐसी सारी स्थितियां अपने भीतर से गौण कर देता है और सिर्फ यही सोचने लगता है कि जो कार्य सामने है उसको करूं, महीने में एक बार तनख्वाह मिलती है, बोनस मिल जाते हैं, उसके साथ चलता हूं। व्यापारिक जीवन में भी पैतृक स्तर के साथ किसी कामकाज की शुरुआत की थी या स्वयं ने भी सरकमस्टांसेस के ड्रिवन होकर किसी कार्य क्षेत्र के अंदर खुद को संलग्न किया और अब ऐसा लगता है कई बार कि मजबूरी बन चुकी है, यहाँ मेरी रुचि नहीं है, मेरा इंटरेस्ट नहीं है, बस चलते चले जाना है। किंतु यहीं से व्यक्ति जब भी उस कामकाज में अपनी रुचि को जागृत करता है, आपकी रुचि लेखन संबंधी स्तर के साथ में रही है और अब आप एक व्यापार के साथ में हैं, तो जब वहां व्यापारिक संबंधों में भी आप ऐसी सारी ही रचनाओं को बोलने लगते हैं, एक तरह से आपके साथ में क्रिएटिव फील्ड जुड़ा रहा, नए नए शब्दों के साथ में आपको चलने का शौक है, व्यापारिक जीवन में आपने उसके इस्तेमाल की शुरुआत की, आप IT field के साथ में जुड़े हुए हैं, किंतु कहीं ना कहीं आपका इंटरेस्ट म्यूजिक के अंदर रहा है। जैसे ही कामकाज से फारिग हुए, कलीग्स के साथ में बैठ गए, उस रुचि को आगे बढ़ाने का कार्य किया, लोग आपसे जुड़ने लगे और आप भी उस कामकाज के साथ में एक अलग आनंद प्राप्त करने लगे। ये सारी स्थितियां हैं जो जीवन में एक अलग तरीके की जागृति को लेकर आती है और इसी जागृति की आवश्यकता हमें रहती है। हमें कार्य तो करना ही है। व्यक्ति जब तक अपनी अंतिम स्वतंत्र सांस के साथ में यात्रा करता है तब तक किसी न किसी तरीके से किसी न किसी कार्य के अंदर संलग्न रहता है, भले ही अपनी सोच के साथ में है, तब भी वो एक तरह से कार्य का रिफ्लेक्शन ही है, उसे अन्न ग्रहण करना है वो भी उसके लिए एक तरह से कार्य है, श्वास की स्थितियां चल रही है वो भी एक तरह से कार्य है। तो इस कार्य के अंदर जब भी व्यक्ति रुचि लेने लगेगा, आप अपना भोजन ग्रहण कर रहे हैं, वहां पर सारे ही डिस्ट्रैक्शन को हटाकर रुचि की स्थितियों को जगाया, आप लगातार श्वास की प्रक्रियाओं के साथ में हैं, तो वहां पर भी डीप ब्रीदिंग की टेक्निक के साथ में चले, एक रुचि का आधार बढ़ने लगा। आप तकनीक संबंधी विषयक आधार के साथ में जुड़े हुए हैं, नएपन के साथ में कोशिश की तो वहां पर भी एक इंटरेस्ट डेवलप होता चला गया और यही इंटरेस्ट आपको निराशाओं के साथ में, नैराश्य के साथ में चलने नहीं देता। हम अपने जीवन को अलग से अलग रिफ्लेक्शन देते चले जाते हैं। हम जहां पर भी हों, जिस तरह से भी हो, भले ही एक घंटा भी दिन में मिले, पंद्रह मिनट भी मिले, अपनी रुचि के साथ जरूर बढ़ेंगे और कामकाज में भी उस रुचि के साथ में जुड़ने का प्रयास यदि करेंगे तो आप देखिए बहुत बड़े बदलाव भीतर आने लगते हैं और वही लोगों के सामने प्रस्फुटित भी होते हैं। हम यहाँ 6 FEBRUARY 2021 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। शनिवार रहेगा तो वहीं चंद्रमा वृश्चिक राशि में ही गमन कर रहे हैं। सूर्यदेव मकरस्थ गतिमान है। माघ मास कृष्ण पक्ष चल रहा है। हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। अनुराधा नक्षत्र की आज परिधियां रहेंगी। मेष राशि के जातकों के लिए आज मन में निराशाओं के भाव इस सप्ताह के अंतिम सिरे के साथ में हावी हो सकते हैं, उससे आपको बचना चाहिए। वाणी संबंधित कामकाज के ऊपर जितना नियंत्रण आप स्थापित करके चलने वाले होंगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। इसी समय अंतराल में यात्रा संबंधित कामकाज को टालना आपके लिए हितकर है। और वहीं पर यदि आप रचनात्मक क्षेत्र के साथ में जुड़े हुए हैं, बड़े परिवर्तन से आप यहाँ पर बचिएगा। वहीं जब भाग्य का सहयोग व्यक्ति को प्राप्त नहीं हो तो जोखिम भरे निर्णय लेने से दूर रहना चाहिए। स्वास्थ्य में आज कफ जनित जो रोग होते हैं वो अधिक हावी हो सकते हैं, इसी वजह से आप इस बात पर प्रमुख तौर पे ख्याल रखकर चलिएगा। यहीं पर क्षमताओं में लगातार जो एक वृद्धि बनी हुई थी, जब उसमें कमी व्यक्ति महसूस करता है तो कहीं ना कहीं एक फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न होने लगती है कि यही कामकाज था जो मैं आसानी से पूर्ण कर रहा था, आज बारंबार अवरोध आ रहे हैं। ऐसी सारी ही प्रवृत्तियों से आजाद करके खुद को चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। ये एक निवेदन मैं आपसे कर रहा हूं। तो वहीं मेष राशि के जातकों के लिए इस समय के अंतराल के अंदर पिता के साथ जुड़े हुए किसी भी कामकाज में बहुत ज्यादा तीव्रता दिखाने से भी बचना चाहिए। वहीं वृषभ राशि, सर्वप्रथम आप यहां पर देखिएगा कि कोई भी ऐसा निर्णय आपको जीवन के साथ में लेना है जहां से लंबे समय का अंतराल प्रभावित होने वाला होगा, एक बार पुनः विचार कर लेना चाहिए। किसी व्यापार की शुरुआत की ओर आप जा रहे हैं, नएपन के साथ में है, शनिवार के इस दिवस विशेष के अंदर एक मीटिंग स्वयं के साथ में करें, अपने परामर्शदाताओं के साथ में भी चर्चा करें और उसके बाद में ही उस कार्य की ओर जाने की रूपरेखा को आप बनाने वाले रहें। ये एक प्रमुख आधार है। तो वहीं पर आप कंस्ट्रक्शन संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़ाव रखते हैं, वहां पर यदि कॉम्प्रोमाइज के साथ में भी कोई ऑफर आता है स्वीकार करके चलिएगा। आईटी फील्ड के साथ में आप हैं या फिर किसी भी अन्य तकनीक संबंधी विषयक आधार के साथ में जुड़े हुए हैं, मानसिक दबाव रहेगा कामकाज के अंदर और हम कैसे प्रोएक्टिव रहकर सॉल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच को अपने भीतर समाहित करके चल सकते हैं, इसकी आवश्यकताएं पूर्णकालिक तौर के ऊपर बनी हुई है। तो वहीं आकस्मिक धनलाभ संबंधी क्षेत्र के अंदर नएपन के साथ में अपनी सोच को लेकर चलना यह भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी आपके लिए रहने वाला होगा। संतान पक्ष के साथ जो संबंधों के अंदर कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव थे या हम जो उनको एक मैसेज कन्वे करना चाह रहे थे उसके अंदर भी कहीं ना कहीं एक तरह से अप्रोच में पॉजिटिविटी नहीं थी।
ये समय अंतराल वहां पर भी आपको सुदृढ़ आधार देने वाला होगा। सोच में एक तरह से स्थिरता रहेगी। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में नएपन के साथ में आप आगे बढ़ने का कार्य कर सकते हैं, इसमें कोई दुविधा नहीं है। गृहस्थ जीवन का सम्यक सहयोग यहाँ प्राप्त रहने वाला होगा। इस बात को भी आप बहुत अच्छे से अपने मन और मस्तिष्क में स्पष्ट करके चलिएगा कि हम यहाँ पर व्यापारिक जीवन के अंदर अनजान व्यक्ति से किसी भी कामकाज को बढ़ाने से बचने वाले रहेंगे। इसी के अंदर आपके लिए एक मेजर लेवल की पॉजिटिविटी बनी हुई है। वहीं मिथुन राशि की मैं चर्चा करूं तो सर्वप्रथम यहां पर आप देखें कि स्वास्थ्य का ख्याल रखने की सबसे अधिक आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। स्वास्थ्य की गतिविधियों के अंदर कोई भी नेगेटिविटी को लेकर आने का प्रयास आप बिल्कुल भी नहीं करें। इसी समय अंतराल के अंदर आपके लिए जो ऋण संबंधी आधार बारंबार परेशान कर रहे थे, उनसे भी दूर रहने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। यानी कि कोई भी व्यक्ति विशेष आपको अनड्यू प्रेशर के साथ में लेकर चल रहा है, उसको जवाब दिया और ऐसी स्थितियों को अपने जीवन से दूर कर दिया, इसकी आवश्यकता बहुत ज्यादा है आपके लिए। दूसरे स्तर के ऊपर मिथुन राशि के जातकों के लिए शिक्षा संबंधी आधार में थोड़े से डिस्ट्रैक्शंस बढ़ने वाले हो सकते हैं। उन डिस्ट्रैक्शंस को हावी नहीं होने दें। आप किसी भी मेजर टास्क की ओर बढ़ रहे हैं, यदि वो डिस्ट्रैक्शन हावी होते हैं तो अधिक परेशान करने वाले हो सकते हैं। ये एक महत्वपूर्ण गतिविधि। तो वहीं पर यह भी समझना होगा कि यहां पर आप यदि कमीशनिंग संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में हैं तो जो भी निर्णय लिया जा रहा है वहां पर हम थोड़ा सा धीमापन बनाकर रखें। तीव्रगामी आधार के ऊपर किसी पर भी भरोसा करके चलने से आपको बचना चाहिए। द्विस्वभावीय राशि के जातकों के लिए इसी समय अंतराल में मानसिक सुख की स्थितियों में कमी रहेगी, तो इसी वजह से आप कहीं ना कहीं अपनी कर्मशीलता के साथ ज्यादा चलने वाले रहें। वहीं कर्क राशि, सर्वप्रथम यहां पर आप देखिएगा कि जो मन के भीतर स्थिरता होती है वो काफी हद तक सहयोग देने वाली होगी। किसी कामकाज के बिल्कुल एग्जीक्यूशन की ओर आप बढ़ रहे हैं और बारंबार जो निराशाएं हावी होकर आपको नेगेटिविटी की ओर लेकर जा रही थी, उससे आज का ये दिवस विशेष आपको दूर रखने वाला होगा। इसी समय में गृहस्थ जीवन का भरपूर सहयोग आपको प्राप्त रहने वाला है। भाग्य का भी जब सहयोग प्राप्त हो और व्यक्ति किसी भी जोखिम भरे कार्य को आगे बढ़ाना चाहता हो, तब भी वो यहाँ पर गमनशील हो सकता है। इसी समय के साथ में चलते हुए आप क्रिएटिव फील्ड की पोजीशंस में और ज़्यादा अपनी एक्सप्लोर्ड अप्रोच को बढ़ा सकते हैं। यानी कि आप व्यापारिक जीवन के अंदर हैं, उसमें कुछ रचनात्मकता लेकर आना चाहते हैं जिसकी आवश्यकता है मार्केट की डिमांड के अनुरूप या फिर चमक दमक के अनुरूप, आप उसको अपनाकर जरूर चलने वाले रहें। ये एक निवेदन है आपसे।
यहीं पर कर्क राशि के जातकों के लिए जो माता और पिता के अनुभव की भूमिका होती है वो भी बड़े तरीके से सामने आने वाली होगी। जमीन संबंधी कोई भी निर्णय आप लेना चाहते हैं उनसे एक बार चर्चा करके ही आप आगे बढ़िएगा। और इसी के साथ में आपको आज हनुमंत उपासना के साथ में इस दिन की शुरुआत करनी चाहिए। निर्णायक मीटिंग की ओर जा रहे हैं या फिर कोई भी व्यक्ति विशेष के साथ में जो कि एक क्षेत्र में बड़ा अनुभव रखता है, बड़ा नाम है, हमारे भीतर हिचकिचाहट की स्थितियां बनी हुई है, उनको दूर हटाइए और अपने पॉजिटिव रिफ्लेक्शन के साथ में चलिए जो कि आपके साथ में बहुत गहरे तरीके से बने हुए हैं। कामकाज के अंदर संपूर्णता को आप लेकर आने वाले रहेंगे। वहीं एक निवेदन आपसे और भी करूंगा, लिक्विड संबंधी कामकाज में भी कर्क राशि के जातकों के लिए यहां पर कई नए अवसर सामने होंगे जिनको पहचान कर कार्य करना और एक बार शुरुआत करना, बहुत बड़ी पूंजी के साथ में नहीं किंतु इनिशियल लेवल के साथ में चलना कहीं ना कहीं आपके लिए बेटरमेंट को लेकर आने वाला रहेगा। वहीं सिंह राशि, सर्वप्रथम इसी समय अंतराल के साथ में चलते हुए मानसिक सुख की स्थितियों में कमी रह सकती है। कामकाज अच्छे से चल रहा है तो वहीं पर घर परिवार की ओर से भी संतुष्टि है। हम समझ नहीं पा रहे हैं कि ये झुंझलाहट किस बात की है, बेसलेस फियर किस बात का है। यहाँ दशरथ कृत शनि स्तोत्रम के साथ में चलना, तो वहीं पर सुंदरकांड का पाठ करना मन के भीतर एक त्वरित गति की ऊर्जा को लेकर आने वाला होता है। इसी ऊर्जा के आधार को अपने जीवन में आप अपनाकर चलने का प्रयास करें तो वहीं पर स्वास्थ्य संबंधी आधार पर हृदय से जनित जो भी रोग लंबे समय से आपको परेशान कर रहे थे वहां पर भी आपको कहीं ना कहीं एक तरह से ध्यान रखने की आवश्यकताएं रहेंगी। ये एक निवेदन है। आपकी ऊर्जा में आज नकारात्मकता बहुत अधिक हावी नहीं होने पाए। कोई व्यक्ति आपके सम्मुख एक कार्य को बहुत अच्छे से पूर्णता की स्थितियों को बता रहा है किंतु आप लगातार नकारात्मक हो रहे हैं, उससे बचने की आवश्यकता है। तो वहीं पर सिंह राशि के जातकों के लिए एक और महत्वपूर्ण बात मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि आप मैनेजमेंट संबंधी किसी भी बड़ी डेजिग्नेशन के साथ में जुड़े हुए हैं, अकेले बूते कोई भी निर्णय लेने से यहाँ पर बचिएगा। यात्रा संबंधी कामकाज टाला जा सके तो बेहतर रहेगा और वहीं पर शारीरिक स्तर के ऊपर बहुत अधिक श्रम करने से आप बचिएगा, अन्यथा कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत दिक्कतें दुविधाएं फिजिकल अप्रोच में भी आ सकती है, ये ध्यान रखें। इसी के साथ में आप यदि किसी व्यक्ति विशेष से मुलाकात करने जा रहे हैं और वो प्रोफेशनल लाइफ के अंदर बहुत अहम मुलाकात है, अपने होमवर्क को कंप्लीट करके चलना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कुछ ऐसे सवाल संशय सामने आ सकते हैं जिसकी चर्चा भीतर ही भीतर पहले हो चुकी हो, हम उन प्रश्नों को खुद ही बना चुके हों और जवाब भी टटोल चुके हों। इस पोजीशन के साथ में चलने का प्रयास आपको करना चाहिए। वहीं कन्या राशि, सर्वप्रथम इसी समय अंतराल के अंदर आपके लिए नौकरी पेशा जीवन के अंदर पुनः सक्रियता के आधार यदि बनते हैं, आप व्यापारिक जीवन में संलग्न हुए और अब सफलता की वो स्थिति नहीं है, व्यापार को आप गृहस्थ के साथ में मिलकर चलाना चाहते हैं किंतु फिर से घर को सपोर्ट देने के लिए एक बार नौकरी पेशा जीवन में जाना चाहते हैं। जो पुराना एम्प्लॉयर रहा है वो पुनः आपको कॉल कर रहा है और आप कहीं ना कहीं एक रिल्यूक्टेंट अप्रोच के साथ में है कि कैसे पुनः उस ओर बढ़ूं। ऐसी सारी निराशाओं के भाव को दूर हटाकर एक बार पुनः जुड़ना आपके लिए कहीं ना कहीं आवश्यक रहेगा। व्यक्ति अपने यथार्थ को देखे, दूसरे क्या कहेंगे उससे दूर हटकर मेरा धरातल क्या कह रहा है। जब हम ये स्पष्टीकरण अपने मन के भीतर लेकर आ पाते हैं तो अपने जीवन को सुगमता दे पाते हैं। आप अपने जीवन को चलाने वाले हैं, दूसरे लोग सिर्फ सलाह देने वाले हैं या मार्गदर्शक नहीं बनकर मार्ग के दर्शक बनना चाहते हैं। ऐसी प्रवृत्तियों से आप दूर रहें, ऐसे लोगों से आप दूर रहें। अपने कामकाज के अंदर कोई भी ऐसा निर्णय लेना है, आप अपने भीतर की ऊर्जा को पहचानें, अपने धरातल के साथ में चलते हुए ऐसे निर्णय आप लेते हैं तो सफलता पुनः प्राप्त कर पाएंगे। जो अनुभव अभी हासिल किए हैं आपको और निखार चुके हैं, आप बिखरने की ओर नहीं जा रहे हैं, खुद को संवारने की ओर जा रहे हैं। इस मूल मंत्र को इस सप्ताह के अंतिम चरण के अंदर बहुत आसानी से याद करके चलिएगा तो वहीं वाणी संबंधित कामकाज में भी ये समय आपको महत्वपूर्ण सफलताओं के आधार दे सकता है। मैं आपसे ये भी निवेदन करना चाहूंगा कि यहाँ पर जो माता संबंधित स्थितियां यानी कि उनके स्वास्थ्य से संबंधित कोई भी स्थिति है, नकारात्मकता सामने आती है तो प्रॉपर ट्रीटमेंट के बेस को बनाकर आप जरूर चलिएगा। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम यहां पर यह दिवस आपके लिए आनंद के कुछ क्षणों को देने वाला होगा, यानी कि मन के भीतर एक संतुष्टि का आधार है। जो कामकाज कर रहे हैं वो भी बहुत बेहतर है, जिन संघर्षों के साथ में चल रहे हैं बहुत आनंद आ रहा है। जब ऐसी स्थितियां हो तो व्यक्ति दूसरे लोगों को भी प्रोत्साहित कर पाता है। कहीं न कहीं मुस्कुराहट की और हंसी ठिठोली की भी जीवन में आवश्यकता होती है। वो सब कुछ आपके साथ में है आज, जिसको अपनाकर चलिएगा। कई बार जो तनाव के क्षण होते हैं उनसे दूर हटकर जो आनंद के कुछ मिनट सामने आते हैं, ज्यादा अपनाने की उनको आवश्यकताएं होती है। ये एक निवेदन है आपसे। तो वहीं पर पारिवारिक जनों के साथ में बेहतर समय बीतने वाला आधार आपके साथ रहने वाला होगा। इसी समय अंतराल के साथ में आप कहीं ना कहीं अपनी पुरानी स्मृतियों में विचरण करते हुए मन को सुकून देते चले जाएंगे। व्यापारिक जीवन के अंदर कई बार जो सरलता और सुगमता बनी रहती है वो दोनों ही आधार आपके साथ बहुत गहराई के साथ में बने हुए हैं। और वहीं मैं ये भी निवेदन आपसे यहाँ पर करना चाह रहा हूँ कि यदि नौकरी पेशा जीवन के अंदर आप कोई भी नई टास्क के साथ में चलना चाहते हैं, वहाँ कहीं पर भी रुके नहीं, थके नहीं, उस और खुद को गमनशील करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहने वाला होगा। ये एक प्रमुख प्रवृत्ति यहाँ पर जुड़ी हुई है। संतान पक्ष और गृहस्थ जीवन के साथ में भी कहीं ना कहीं एक अच्छा समय बीतेगा। यहाँ पर भाग्य का पूरा पूरा सहयोग प्राप्त है।
वहीं वृश्चिक राशि, चंद्रमा आज वृश्चिक राशि स्थान में ही चलायमान है, तो इसी वजह से आप अपने आत्मविश्वास के साथ में संवेदनाओं को भी देखेंगे। आत्मविश्वास के साथ में कोई बात रखी और एक तरह से एम्पैथी भी बहुत अच्छे से बनी हुई है, तो आप अपने कामकाज के अंदर और अधिक नयापन लेकर आ पाते हैं और लोग क्या सोच रहे हैं उस रिफ्लेक्शन को अपने कामकाज के अंदर लेकर आने की आवश्यकता रहेगी। कई बार व्यक्ति ये सोचता है कि मैं जो कार्य कर रहा हूं लोगों को इससे क्या बेनिफिट मिल सकता है, किंतु लोग किस तरह का बेनिफिट अभी तक महसूस नहीं कर पाए हैं, वो बेनिफिट मैं उनके सामने रखना चाहता हूं। ये भी बिजनेस की एक इंपॉर्टेंट रेप्लिका है जिसको अपनाकर आज आप चलते हैं, यानी कि थॉट प्रोसेस में एक चेंज लेकर आते हैं, तो आप देखिएगा उसका चमत्कारिक असर आपके कामकाज में दिखने वाला रहेगा। मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए आज रक्त संबंधी विकारों से कहीं ना कहीं सावधान रहने की आवश्यकताएं होंगी, ये भी एक प्रमुख आधार यहां नजर आता है। फिर से खुद को अनुशासन के साथ में जोड़ना और उसके साथ में ही कोई ना कोई खेल आदि के साथ में अपनी रुचि को बढ़ाना भी मन के भीतर संतुष्टि का एक प्रमुख आधार देने वाला मंतव्य रहेगा। वहीं गृहस्थ जीवन के साथ में आज अच्छा समय बीतेगा। शनिवार के इस दिवस विशेष में सुंदरकांड के पाठ के साथ में इस दिवस की आप शुरुआत कीजिएगा, तो वहीं पर मन के भीतर जो भी उहापोह नौकरी पेशा जीवन को लेकर बनी हुई थी, एक कागज और कलम के साथ स्वयं के सामने उसको रखें और फिर जो जो समाधान निहितार्थ हो सकते हैं उनको लिखें। उसी आधार पर अपनी रूपरेखा को जरूर आप बनाकर चलने वाले रहें तो बेहतरी है। वहीं धनु राशि, सर्वप्रथम यहां मानसिक स्तर के ऊपर जो खर्चे होते हैं उनसे आप बचिएगा। व्यक्ति बारंबार एक सोच के साथ नकारात्मकता को जोड़ते हुए और अधिक नकारात्मकता को लेकर आता है। ऐसी प्रवृत्तियों से सावधान रहने की आवश्यकता है। द्विस्वभावीय राशि के जातकों के लिए यह समय अंतराल कहीं न कहीं कुछ समस्याएं लेकर आएगा। आपको बारंबार उनके ऊपर मंथन करते हुए बेहतर समाधान की खोजबीन करनी होगी। समस्याएं आती है, व्यक्ति घबराता है, किंतु समस्याएं कई बार व्यक्ति को निखार कर जाती है। ये प्रवृत्तियां आपके सामने आज आ सकती है। महत्वपूर्ण आधार है। यात्रा संबंधी कामकाज को टालकर चलने का प्रयास करें। इसी समय में बहुत बड़ा जोखिम लेने से भी आपको बचना चाहिए। मैं आपसे ये भी निवेदन पुनः करना चाहूंगा कि आपके लिए जो भी व्यक्ति विशेष किसी भी तरीके का दुराव और कुंठा रख रहा था, शत्रुवत स्थितियों को निर्मित करके चल रहा था, उसके साथ में भी एक मधुर मुस्कुराहट को बनाकर रखिएगा। उस व्यक्ति को यह संदेश नहीं जाने पाए कि हम एक तरह से ग्रजेस के साथ में चल रहे हैं या फिर बदला लेने की भावना के साथ में है, हम अपने रास्ते के ऊपर हैं। अगला व्यक्ति डिस्ट्रैक्ट करना चाह रहा है, क्यों उसको जवाब दें, अपनी स्थितियों के साथ में चलें। ये प्रयास आज आप करें। भूमि संबंधित कामकाज में बड़े निर्णय टालकर चलें। विदेश में रह रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक तरह से मानसिक दबाव सामने आ सकते हैं। उन प्रवृत्तियों से भी थोड़ा सा खुद को सावधान रखने का प्रयास आप कीजिएगा।
तो वहीं मकर राशि के लिए इसी समय अंतराल के अंदर सर्वांगीण लाभ की प्रवृत्तियां निरंतर तौर के ऊपर बढ़ती चली जाएगी। रुकावट और थकावट दूर दूर तक भी जीवन में प्रवेश नहीं कर रही है। आपके लिए यह समय जब ऊर्जा लेकर आ रहा हो तो किसी भी व्यक्ति विशेष के कहने से आपको रुकना नहीं चाहिए। आप जिस कामकाज की ओर जा रहे हैं आसानी से पूर्णता बनी हुई है, किंतु कोई व्यक्ति आपको कहता है कि आप गलत जा रहे हैं, आप उसकी बात नहीं सुने, अपने कामकाज के साथ में लगे रहें। और इसी समय के अंदर जो स्वास्थ्य के अंदर कई बार मस्कुलर पेन और रक्त संबंधी विकार सताते हैं, उससे सावधान रहें। इसी समय के अंतराल में संतान पक्ष की ओर से सुखद खबरें मिलने की उम्मीद है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर किसी नए इंटरव्यू की ओर गए थे, आपको रिजल्ट का बहुत लंबे समय से इंतजार था और उस रिजल्ट में आप पॉजिटिविटी भी चाह रहे थे। ये समय ऐसे ही आधार आपके लिए निर्मित करता चला जाएगा। कोई भी नेगेटिव अप्रोच यहाँ बनी हुई नहीं है आपके लिए। स्थिरता सोच के भीतर रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आप लेकर चलिएगा। तो वहीं कुंभ राशि की यदि मैं चर्चा करता हूं तो सर्वप्रथम यहां आपके लिए भाग दौड़ लगातार बनी रहेगी। व्यापारिक जीवन के अंदर छोटे छोटे समझौते करने पड़ सकते हैं, जिससे कहीं पर भी हम विचलित नहीं हो। भाग्य का सहयोग है, किंतु धुंधलके के साथ में स्थितियां चल रही है, इसी वजह से भाग्य का सहयोग नजर नहीं आएगा। अपने कर्म के साथ में लगातार चलते रहें आप, वहीं से अंततोगत्वा सफलता है। जैसे दिवस के अंदर सुबह सुबह के समय अंतराल में अपने रूटीन को थोड़ा सा पहले शुरू कीजिएगा। छोटी मोटी ऐसी टास्क सामने आ सकती है जिनको पूर्ण करने की आवश्यकताएं रहेंगी, जिससे कि आपका जो टाइम बाउंडेड शेड्यूल है वो इधर उधर होने वाला नहीं रहे। माता के स्वास्थ्य का ज्यादा ख्याल रखकर चलें तो वहीं पिता के साथ छोटी छोटी बातों को लेकर जो अनबन आती है उससे भी खुद को कहीं पर भी आप नेगेटिव करने वाले नहीं हो, ये एक निवेदन है। तो वहीं पर रिसर्च संबंधी कामकाज में नए आधार आपके लिए बनते चले जाएंगे। इसी समय अंतराल के साथ में चलते हुए गृहस्थ जीवन का सहयोग भी भरपूर तरीके से आपको प्राप्त रहने वाला है। वहीं मीन राशि, इस समय में भाग्य का जब सहयोग आपको प्राप्त हो, नौकरी पेशा जीवन में एक निश्चिंतता बनी हुई हो, तो आप पैसिव इनकम का या फिर इनडायरेक्ट इनकम का कोई ना कोई सोर्स खोजने के अंदर अपना समय जरूर व्यतीत करने वाले रहें, जिससे कि रिस्क कैलकुलेटिव अप्रोच में जीवन को आगे बढ़ाया जा सके। इसी समय के अंदर पुराने रिश्तों के साथ पुनः प्रगाढ़ता बनने वाली होगी। कोई भी दुराव बना हुआ था वो कम होगा। आध्यात्मिक चिंतन आज एक धुरी है। शनिवार के इस दिवस विशेष में हनुमंत उपासना और गायत्री उपासना करते हुए खुद के भीतर के संदेह से बहुत दूर होते चले जाना आपके लिए आवश्यक रहेगा। ये एक स्थिति। तो वहीं पर व्यापारिक जीवन के अंदर कमीशनिंग संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव रहा है, यह समय आपको वहां पर भी एक तरह से पॉजिटिविटी देता चला जाएगा।
अपने स्वप्रबंधन के ऊपर अधिक ख्याल आप रखने वाले रहें तो वहीं पर मानसिक सुख की स्थितियां आज कर्म के साथ बहुत गहरे से जुड़ी हुई है। प्रत्येक कोने के साथ में जब व्यक्ति को आनंद मिल रहा हो तो वो ठहराव के साथ में जीवन व्यतीत करने वाला रहे। कई बार इस ठहराव की आवश्यकता जीवन में बहुत अधिक होती है। तो ये था शनिवार 6 फरवरी 2021 का दैनिक rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।